Hello friend, welcome to friends@preparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास फोर्थ की मैथ्स की बुक से chapter fifth the way the world looks. इस चैप्टर का ये है थर्ड पार्ट। इससे पहले मैंने आपको इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट कंप्लीट कराया था। उम्मीद है आपने इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट जरूर देखा होगा। अगर आपने ये दोनों वीडियो मिस कर दिया है, इसका लिंक नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में दे रखा है, जिस पे क्लिक करके आप वो सारी वीडियो देख सकते हो। अभी तक हम लोगों ने इस चैप्टर के अंदर जो एक माउस है उसकी स्टोरी हमने स्टार्ट की थी, जिसका नाम गप्पू है, और उस गप्पू से रिलेटेड टॉपिक था हमारा गप्पूस एयर जर्नी। इसे हमने कंप्लीट कर लिया है, जिसके अंदर मैंने आपको क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 10 तक कंप्लीट करवा दिया है। अब हम लोग जो स्टार्ट करेंगे वो स्टार्ट कर रहे हैं topic the park behind Gappu's house, और इस टॉपिक के बेस पर आपके लिए क्वेश्चन नंबर 11 हो जाएगा। ठीक है, तो चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पे नए हो, चैनल friendspreparation को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस करो, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। ठीक है, तो चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं। Do you remember the park behind Gappu's house? अब जब मैंने आपको फर्स्ट और सेकंड पार्ट करवाया था, जिसमें गप्पू की एयर जर्नी हो रही थी, उसमें गप्पू जब बलून की हेल्प से हवाई एक, हवाई यात्रा कर रहा था, यानी एक तरह से जर्नी कर रहा था वो एयर के अंदर, तो उसने गप्पू ने अपना घर देखा था और उसे घर अपना बहुत छोटा दिख रहा था, क्योंकि वो काफी डिस्टेंस से दिख रहा था। तो वो जो पिक्चर था बहुत छोटा था, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो, ये वाला जो पिक्चर देख रहे हो, इसके अंदर ये जो आपको दिख रहा है ये वाला पोर्शन, ये गप्पू का हाउस है और उसके घर के पास में एक पार्क है, जैसे आप ये देख पा रहे हो। और इस पार्क और हाउस के बेसिस पर आपके लिए है ये क्वेश्चन नंबर 11। पहले इसे हम पढ़ते हैं। Here is a bigger picture of the park, look at it carefully and answer the questions. आपको बोला जा रहा है कि ये जो पिक्चर आपने पहले देखा था उसमें बहुत ही स्मॉल साइज था, लेकिन ये पिक्चर अब आपके लिए थोड़ा बिगर साइज में है। तो इस पिक्चर को पहले हमें ऑब्जर्व करना है और उसके बाद कुछ क्वेश्चंस होंगे उसके आंसर करने। जैसे ये पार्क देख रहे हो, इस पार्क में आपको ये गेट ए दिखाई दे रहा है, ठीक है। इधर देखो, यहाँ पे आपको बॉटम में गेट बी दिखाई दे रहा है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट गप्पू के हाउस के पास यहाँ पे आपको गेट सी दिखाई दे रहा है और इधर आपको ये गेट डी दिखाई दे रहा है, ठीक है। ये कुछ इंफॉर्मेशन है और इसके अलावा बहुत सारी चीजें आपको दिखाई दे रही है। तो आप वीडियो को पॉज करके वो सारी चीजें एक बार ऑब्जर्व करो, एक बार ध्यान से देखो, ठीक है, ताकि जो क्वेश्चन आपसे पूछा जाए उसके आप आंसर कर पाओ। तो जैसे आप अपनी बुक में देखते हैं, तो पिक्चर के बाद आपके लिए कुछ क्वेश्चंस हैं। अब देखो, क्वेश्चन तो आपके लिए यहाँ से स्टार्ट है 11, ठीक है। तो 11 क्वेश्चन का ये है फर्स्ट पार्ट यानी ए पार्ट, ठीक है। उसके बाद ये है आपके लिए बी पार्ट, इसके बाद ये आपके लिए सी पार्ट और ये हो जाएगा आपके लिए डी पार्ट, और फाइनली ये लास्ट वाला आपके लिए है ई पार्ट। ठीक है, तो ए क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है mark the gate nearest to the sweet shop. Sweet shop जो है उसके नियरेस्ट कौन सा गेट है, और आपको यहाँ पे A B C D four different different gates के ऑप्शन मेंशन है। तो आप क्या करोगे, एक बार दोबारा से पिक्चर देखेंगे और पिक्चर में हम लोग आइडेंटिफाई करते हैं स्वीट शॉप का है। तो देखो ये जो मैं बॉक्स बना रहा हूं ये आपके लिए क्या है, स्वीट शॉप है। ठीक है, तो ये जो स्वीट शॉप है तो यहां से सबसे नियरेस्ट कौन सा गेट दिखाई दे रहा है आपको? कहोगे आप सर हमें तो गेट ए दिखाई दे रहा है, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, गेट ए आंसर हमारा हो जाएगा। ठीक है, यानी कि बी, सी और डी हमारे आंसर नहीं होंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपके लिए B part, which gate is nearest to Gappu's house. अब गप्पू का जो घर है उसके नियर कौन सा गेट है, हमें ये आइडेंटिफाई करना है। तो फिर ये जो पिक्चर है जिसमें ये आपको गप्पू's हाउस दिख रहा है, ठीक है, तो पहले आप गप्पू का हाउस जो है इसे मार्क कर लो। ठीक है, जैसे मैंने यहाँ लिख लिया, वैसे आप पिक्चर ड्रॉ करके इसे मेंशन कर सकते हो कि गप्पू's हाउस। अब यहाँ पे देखो कौन सा गेट दिख रहा है आपको, तो कहोगे सर हमें गेट सी दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो ये गेट सी हमारे इस बी का आंसर हो जाएगा कि गप्पू's हाउस। ठीक है, उसके बाद सी वाला देखो, आप कहोगे सर ये साथ के साथ लिखना है, हाँ पहले ए क्वेश्चन लिखोगे उसके बाद आंसर बी फिर सी ऐसे करके, लेकिन पहले एक बार सारे क्वेश्चन समझ लेते हैं फिर एक साथ ही मैं आपको आंसर लिखवा दूंगा। अब सी क्वेश्चन में if you enter from gate B, यानी ये जो पार्क है इसके अंदर आप अगर गेट बी से एंटर करते हो देन उसके बाद आपके लिए क्वेश्चन बोला गया है the green bench will be your dash side. जो ग्रीन बेंच है वो कौन से साइड में है, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में या फ्रंट में। आप एंटर कहां से कर रहे हो, तो गेट बी से एंटर कर रहे हो और आपको देखना है कि ग्रीन बेंच कहां पर है। तो पहले हम लोग पिक्चर में गेट, अ, जो बी है इसे हम ध्यान से देखेंगे कि गेट बी आखिर है कहां पे, ठीक है, और उसी के अकॉर्डिंग फिर हम लोग क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे। तो देखो गेट बी जो है मुझे ये देखो यहां दिखाई दे रहा है, ठीक है, और जब आप गेट बी से एंटर करोगे तो ये कौन सा साइड है, लेफ्ट साइड है। तो इस लेफ्ट साइड में आपको ये ग्रीन बेंच दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो आपने कौन से गेट से एंटर किया है, गेट बी से एंटर किया है, और साइड कौन सा है, लेफ्ट साइड है। तो इस सी का आंसर आप लिख सकते हो इसके अंदर कि लेफ्ट साइड, ये वाला आंसर, बाकी ये रॉन्ग है और ये भी रॉन्ग हो जाएगा। नेक्स्ट है D question, when Suhasini enter the park the flower bed was to her right. Suhasini एक बच्ची है, वो एंटर करती है इस पार्क के अंदर, तो उसका, उसे ना एक फ्लावर बेड दिखाई देता है। अब आपके लिए क्वेश्चन ये है कि आपको ये बताना है ये जो फ्लावर बेड के नियर कौन सा गेट है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो और आपकी हेल्प के लिए यहाँ पे ये भी बता दिया, जिस गेट से ये एंटर कर रही है उस गेट के राइट साइड में आपको ये फ्लावर बेड दिखाई दे रहा है, ठीक है।
तो हम लोग ऐसा करते हैं, पहले एक बार पिक्चर को देख लेते हैं और उस पिक्चर के अकॉर्डिंग ही अपना आंसर करेंगे। तो देखो, जैसे ये सुहासिनी जो एंटर कर रही है, ठीक है, अब आपके पास ये चार ऑप्शन है, ठीक है, ए बी सी डी। तो अगर आप गेट डी की साइड देखोगे, ठीक है, यहाँ पे आपको ये फ्लावर बेड दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये वाला पोर्शन। अब इस फ्लावर बेड के, के पास कौन सा गेट है, गेट डी है। अगर आप गेट डी से एंटर करते हो, ठीक है, और अगर आप राइट हैंड साइड पे देखोगे तो आपको ये फ्लावर बेड दिखाई देगा। तो आप इसके आंसर में क्या लिख सकते हो कि भाई हमारा आंसर क्या है, गेट डी है, हो जाएगा इसका आंसर। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन, जो लास्ट पार्ट है इसके अंदर, ई पार्ट, इसमें आपसे पूछा जा रहा है which of these is nearest to you if you enter from gate C. अगर आप गेट सी से एंटर करते हैं तो कौन सी चीज नियर है, बास्केटबॉल को, basketball court, flower bed, green bench या फिर फोर्थ ऑप्शन सीसॉ। तो एक बार हम लोग क्या करते हैं कि ये जो गेट सी है इसको देख लेते हैं। तो जब आप इस पिक्चर में गेट सी देखोगे, ठीक है, ये रहा जो गप्पू के घर के पास है, यहां से अगर आप एंटर करोगे तो ये जो सीसॉ जिसमें बच्चे खेल रहे हैं ये सबसे नियर है। तो आप ये कह सकते हो कि सर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ये फोर्थ वन यानी सीसॉ आंसर हो जाएगा। ये फर्स्ट, सेकेंड और ये थर्ड, ये रॉन्ग हो जाएंगे। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, इस क्वेश्चन को यहां से नोट करना है, क्वेश्चन नंबर 11 को, और नोट करने के बाद ये जो ड्राइंग है इसे अच्छे से ड्रॉ कर लेना है और जितनी भी चीजें आपको दिख रही है उन सबको मार्क कर लेना। जैसे यहाँ पे आपको ये बास्केटबॉल कोर्ट दिखाई दे रहा है, ये फ्लावर बेड दिखाई दे रहा है, ये बेंच दिखाई दे रहा है, ठीक है, ये सीसॉ दिखाई दे रहा है, ये स्वीट शॉप दिखाई दे रहा है, ये सारी चीजें मेंशन कर दोगे। और उसके बाद इन सारे क्वेश्चन को नोट करने के बाद, ठीक है, जैसे मैंने अभी आपको एक्सप्लेन किया, उसके बाद अपना आंसर आप इस तरह से लिख सकते हो कि आंसर नंबर 11, पहले फर्स्ट का ए पार्ट, इसका जो ए पार्ट है, gate A is nearest to sweet shop, sweet shop के नजदीक क्या है, गेट ए के नियरेस्ट क्या है, स्वीट शॉप है, ये आप बता सकते हो कि नजदीक वाला गेट क्या है, ए हो गया। उसके बाद गप्पू के घर के पास कौन सा गेट है, सीता, ये हमने यहाँ लिख लिया। अच्छा, अब वो ग्रीन बेंच के बारे में बोला जा रहा था सी वाले में, तो आप ऐसा लिख सकते हो। और आपसे पूछा गया कि सुहासिनी कौन से गेट से एंटर किया था उसने पार्क में, तो गेट डी से एंटर किया था, वो आप लिख दोगे। और हमसे ये भी पूछा गया कि गेट सी के नियरेस्ट कौन सी चीज है, तो सीशो था, ठीक है, तो ये आप अपना आंसर लिख सकते हो। तो I hope आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि इलेवेंथ क्वेश्चन के अंदर ये जो फोर फाइव पार्ट्स थे वन बाय वन मैंने आपको सारे एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। आपको अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करो भी जल्दी से, ताकि मुझे पता लगे कि आपको सारी चीज क्लियर हो गई। इसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है आपके लिए स्माइल्स होम, ठीक है, ये नेक्स्ट टॉपिक है और इस टॉपिक में भी आपके लिए क्वेश्चन होगा। यानी इससे पहले आपने 11 क्वेश्चन कंप्लीट किया, तो अब आपके लिए 12 क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे इस टॉपिक के अंदर। पहले ये टॉपिक क्या है पहले इसे पढ़ते हैं। On the phone smile.
Told Srijata the route of his house from her house. The route map is shown here. देखो दो बच्चे हैं, एक बच्चा है जिसका नाम है इस्माइल, ठीक है, उसका घर देखो ये रहा, यहाँ पे ये जो बॉक्स बना हुआ है, और एक बच्ची है जिसका नाम है श्रीजाता, ठीक है, जिसका घर आप पिंक कलर में ये देख रहे हो। अब इन दोनों के बीच में बातचीत हुई जिसमें जो इस्माइल है, ठीक है, इस्माइल ने क्या किया, श्रीजाता को अपने घर का रास्ता बताया। जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हो कि श्रीजाता के घर के पास ये मिल्क बूथ है, उसके बाद बीच में ये ब्रिज आता है, फिर ये इस्माइल के घर के पास ये पार्क है, और इस तरह से ये कुछ रास्ता बना हुआ है। लेकिन ये दोनों फोन पे कुछ बातचीत करते हैं जो आपके इस बुक में मेंशन किया गया है। This is what Ismail told Srijata, कि भी ये श्रीजाता को इस्माइल ने कुछ इस तरह से अपने घर का रास्ता बताया। कैसे, जरा पढ़ते हैं। From your house reach the milk booth, कि सबसे पहले अपने घर से मिल्क बूथ पे पहुंच जाओ। देन टेक लेफ्ट टर्न, और वहां से आपको क्या करना है, लेफ्ट टर्न लेना है। Okay, from the second crossing, और उसके बाद जो सेकंड क्रॉसिंग आएगी, फर्स्ट क्रॉसिंग में नहीं, सेकंड क्रॉसिंग में, टेक अ राइट टर्न, और वहां से आपको क्या करना है, राइट टर्न लेना है। And go over the bridge, और उसके बाद ब्रिज के ऊपर से यानी ब्रिज को क्रॉस करना है। Go straight and then take the first right turn, और उसके बाद आपको स्ट्रेट जाना है, बिल्कुल सीधा चलना है, और उसके बाद जो पहला राइट टर्न आएगा उस राइट टर्न को ले लेना है। और उसके बाद आपको बोला जा रहा है कि अबाउट, आफ्टर अबाउट 100 मीटर, और 100 मीटर के अराउंड आपको एक बड़ा सा पार्क दिखाई देगा। After about 100 metres you will see a big park. When you cross the park you will come to a side lane, और जब आप इस पार्क को क्रॉस कर लोगे तो एक रास्ता आएगा, और उसके पास बताया जा रहा है कि my house is the first house in that lane, और उस लेन के अंदर जो पहला घर है वो मेरा है। ये किसने बताया? स्माइल ने श्रीजाता को बताया। ओके, एक बार हम मैप में देखते हैं। तो सबसे पहले बोला गया, पहले श्रीजाता कहाँ जाएगी, मिल्क बूथ के पास जाएगी। उसके बाद सेकंड क्रॉसिंग, फर्स्ट क्रॉसिंग देखो ये वाली है, और सेकंड क्रॉसिंग यहाँ, और यहां से बोला गया कि भी टर्न लेना है, ठीक है, ये भी सही है कि यहां से लेफ्ट टर्न ले लिया। ओके, ब्रिज आया, ब्रिज को भी क्रॉस कर लिया, ठीक है। अच्छा, उसके बाद उसने बोला यहां से, ठीक है, यहां से उसने बोला कि भाई इतना क्रॉस, इतना चलने के बाद अब यहां से बोला कि राइट टर्न ले लो। राइट टर्न का मतलब हुआ इधर चले जाओ, ठीक है। अब यहां पे पार्क आएगा, लेकिन बताना क्या था यहाँ पे कि राइट, ये जो डायरेक्शन है यहां गड़बड़ हो गई। यहां उसे क्या बताना चाहिए कि भाई उधर लेफ्ट साइड में बताना था, पर उसने क्या बता दिया, राइट साइड में बता दिया, यहां गड़बड़ हो गई, यानी इस्माइल ने रास्ता गलत बता दिया भाई यहाँ पे। अगर उसने सही बताया होता तो यहाँ क्या बोलता कि भाई लेफ्ट टर्न लो, लेकिन उसने लेफ्ट की जगह यहाँ राइट बता दिया, तो यहाँ गड़बड़ हो गई भी। और पार्क आएगा, उसके बाद जो फर्स्ट लेन होगा उसमें मेरा घर है, यानी कि एक मिस्टेक की वजह से अब श्रीजाता कहीं और पहुंच जाएगी, उसे पार्क भी, इस रास्ते में कहीं पार्क भी नहीं मिलेगा ना उसका घर मिल पाएगा। अब आपके लिए क्वेश्चन है, इस बेसिस पे आपके लिए क्वेश्चन है, और ये है आपके लिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। पहले पढ़ते हैं। Did Ismail go wrong somewhere? आपसे पूछा जा रहा है कि जो इस्माइल है कहीं पे उसने गलत बता दिया, कुछ मिस्टेक हो गई उससे, कैन यू करेक्ट हिम? तो आप ये बोलोगे हाँ सर हमें तो एक मिस्टेक मिल गई है ना, और उसे हमें करेक्ट करते हैं। तो आप अपने आंसर में लिख सकते हो yes Ismail went wrong when he told to take the right turn. जब उसने ये बोला ना राइट टर्न, यहाँ पे, यहाँ पे ये मिस्टेक हो गई, गलती हो गई to Srijata after crossing the bridge. ठीक है, तो यहाँ जो राइट टर्न था, ये जो श्रीजाता को इस्माइल ने बताया था, राइट की जगह यहाँ पे क्या होना चाहिए था, लेफ्ट टर्न होना चाहिए था। ठीक है, क्या होना चाहिए था, लेफ्ट टर्न होना चाहिए। ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई इस्माइल से। तो आप अपने आंसर में लिख सकते हो yes Ismail went wrong when he told to take the right turn to Srijata after crossing the bridge. और यहाँ पे होना क्या चाहिए था, it should be left turn. ठीक है, यहाँ पे क्या होना चाहिए, it should be left turn. यहाँ पे होना चाहिए था लेफ्ट टर्न। ठीक है, तो आप लिख सकते हो it should be left turn. ठीक है, अच्छा उसके बाद नेक्स्ट, उसके बाद जो क्वेश्चन है आपके लिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। अब ट्वेल्व क्वेश्चन तो आपने कर लिया, अब ट्वेल्व के बाद आपके लिए है ये थर्टीन क्वेश्चन है। So where Srijata will reach if she takes the route he told her. अगर श्रीजाता उस रूट को फॉलो करे, यानी ये जो रूट उसने बताया है यहां से लेके यहां तक जो ये डायरेक्शन उसने गाइड किया इस्माइल ने, अगर इस रूट को फॉलो करेगी, ठीक है, तो आपसे पूछा जा रहा है कि श्रीजाता कहां पहुंच जाएगी। तो देखो जैसे आपने ये पिक्चर में देखा कि वो अपोजिट डायरेक्शन, इस्माइल का हाउस तो इधर था, लेफ्ट साइड में था, लेकिन वो राइट साइड में जाएगी तो उसे उसका घर तो नहीं मिल पाएगा, ना पार्क मिलेगा ना उसका घर मिल पाएगा। तो यानी कि गलती से वो कहाँ चली जाएगी, राइट साइड में कहीं और चली जाएगी। तो आप इसके आंसर में यानी ट्वेल्थ के आंसर में लिख सकते हो कि Srijata would reach opposite Ismail's house if she took the route told by Ismail. कि अगर श्रीजाता अगर, अ, उसके डायरेक्शन जो उसने बताया था अगर उसे चले तो वो क्या होगा, इस्माइल का जो घर है उसके अपोजिट डायरेक्शन में चली जाएगी। जाना था किधर, लेफ्ट साइड में, और चली कहां जाएगी, राइट साइड में, यानी उल्टा चली जाएगी। ठीक है, तो आप ये अपने आंसर में लिख सकते हो। ठीक है, तो आई होप आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि किस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर हमें करना है। उसके बाद नेक्स्ट है यानी कि क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जैसे आपने कंप्लीट किया, ट्वेल्व के, ट्वेल्व के बाद आपके लिए है क्वेश्चन नंबर थर्टीन। ठीक है, अब थर्टीन क्वेश्चन देख लेते हैं भाई कि थर्टीन क्वेश्चन में क्या पूछा जा रहा है आपसे। तो थर्टीन क्वेश्चन में तो अभी जो पूछा गया आपने वो बता दिया। अच्छा, उसके बाद नेक्स्ट है थर्टीन के बाद fourteen question, write the direction for going from Ismail's house to Srijata's house. अब देखो, अब जो क्वेश्चन में बोला गया, यहाँ पे जो रास्ता दे रखा था आपको, ये दे रखा था कि श्रीजाता के घर से, ठीक है, देखो जब आपने ये क्वेश्चन किया था तो इसमें, अ, इस वाले मैप को देख लेते हैं, चलो, कि आपने श्रीजाता से हम कहाँ गए थे, हम गए थे इस्माइल के हाउस, ये डायरेक्शन आपको दे रखा है। लेकिन अब क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि भी रिटर्न आने का, यानी कि इस्माइल के घर से मुझे अगर जाना हो श्रीजाता के घर तो इसका डायरेक्शन आपको बताना है। तो यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, पहले पार्क को क्रॉस करेंगे, फिर उसके बाद टर्न लेंगे, टर्न लेने के बाद ये ब्रिज क्रॉस करेंगे, फिर टर्न लेंगे, फिर मिल्क बूथ आएगा, फिर टर्न लेंगे और इस तरह से श्रीजाता का हाउस आ जाएगा। यानी कि जो डायरेक्शन है ये कंप्लीट हमें बताना होगा कि किस तरीके से इसका आंसर करना है हमें। तो चलो कर लेते हैं फिर इसे भी। तो सबसे पहला काम तो आपका ये है कि इस क्वेश्चन के अंदर आपको जो बोला गया है क्वेश्चन नोट करने के लिए, ठीक है, तो पहले आप इस क्वेश्चन को नोट करोगे, यानी क्वेश्चन नंबर 14 को लिख लोगे और लिखने के बाद इसका आंसर आप इस तरह से लिख सकते हो, फ्रॉम Ismail's House, ठीक है, कहां से स्टार्ट कर रहे हैं हम, Ismail's house, take first right turn. तो सबसे पहले आपको राइट टर्न लेना है और गो स्ट्रेट, और बिल्कुल सीधे जाना है। और अगेन आप उसके आगे नेक्स्ट स्टेप, ये तो स्टेप 1 है, ठीक है। स्टेप 2 में आपको take the first left turn, और जो सबसे पहले जो लेफ्ट टर्न आएगा, पहला लेफ्ट टर्न क्रॉसिंग आएगा, ठीक है, वहीं से आपको लेफ्ट टर्न लेना है। तो इसमें मेंशन करोगे स्टेटमेंट में take the first left turn after crossing the bridge, और उसके बाद आपको ब्रिज भी क्रॉस कर लेना है, ठीक है, ओके। जब ब्रिज क्रॉस कर लोगे थर्ड स्टेप, उसके बाद take the second right turn, और उसके बाद आपको सेकंड राइट टर्न लेना है। देखो क्रॉसिंग आएगा लेकिन फर्स्ट वाले में टर्न नहीं करना है आपको, जो सेकंड क्रॉसिंग आएगा उसमें आपको राइट टर्न लेना है। तो आप लिख सकते हो take the second right turn. देखो मैं थोड़ा पिक्चर दिखाता हूँ, पिक्चर में ज्यादा अच्छे से आपको क्लियर होगा कि जैसे आप ये ब्रिज क्रॉस किया आपने, ठीक है, ब्रिज क्रॉस किया तो ये आपका फर्स्ट क्रॉसिंग आ गया, इसमें आपको टर्न नहीं लेना है। इसके बाद जो सेकंड क्रॉसिंग आएगी ये वाला, यहां से आपको टर्न लेना है, ठीक है, यहां से नहीं लेना है इस वाले से, क्योंकि यहां से लोगे तो कहीं और चले जाओगे। तो इसी को यहाँ पे आपने मेंशन किया है कि take second right turn that is from the milk booth, ठीक है, जो मिल्क बूथ की डायरेक्शन में जा रहा है उस वाले की बात की जा रही है। देखो यहाँ पे जो मिल्क बूथ है ना, ये वाला ब्लू कलर का, स्काई ब्लू कलर का, यहां से आपको टर्न लेना है और टर्न लेने के बाद थोड़ा वॉक करना पड़ेगा हमें, ठीक है। तो आप मेंशन कर सकते हो कि go straight about 100 metres. Fourth step में आप लिख सकते हो कि आप सीधा जाओ, बिल्कुल 100 मीटर, अ, रफली आपको वॉक करना है। You will find the red coloured, या फिर रेड कलर का, ये मुझे तो पिंक टाइप का लग रहा है, ठीक है, तो रेड या पिंक कलर का, जिस भी कलर का उसका हाउस है आप मेंशन कर सकते हो। You will find the red coloured house of Srijata. और उसके बाद जो घर आएगा वो किसका घर है, श्रीजाता का। किसको पिंक लग रहा है, किसी किसी के बुक में पिंक भी था और किसी किसी के बुक में ये रेड कलर का भी दिख रहा है। तो जैसा भी आपके बुक में दिख रहा है उसके अकॉर्डिंग आप आंसर लिख सकते हो। तो इस तरीके से आप क्या करोगे, इस क्वेश्चन का आंसर कंप्लीट कर सकते हो। तो अभी उम्मीद करता हूं कि आपको ये अच्छे से क्लियर हो गया होगा। तो इस पार्ट में हम लोग ऐसा करते हैं, थर्ड पार्ट में यहीं तक करते हैं। नेक्स्ट फोर्थ पार्ट में हम लोग करेंगे next topic, Ghibli and the big बॉक्स, ठीक है, ये हम करेंगे इसके फोर्थ पार्ट में। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड पार्ट देखने के बाद इसका फोर्थ पार्ट जरूर देखना, जहां पर रिमेनिंग क्वेश्चंस हम लोग कंप्लीट करेंगे। वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स में इसे शेयर जरूर करना और हाँ, चैनल friends@preparation को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन प्रेस करो ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। अगर कोई डाउट है आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे फॉलो कर सकते हो। देख, मेरी आईडी है Instagram की मिस्टर कृष्णा सा, जिसमें आपको मेरा नाम लिखना है, आ, लिख के सर्च करना है, लेकिन ध्यान ये रखना है कि आपको यहाँ पर स्पेस मेंशन नहीं करना है। तो इस पे आप मुझे सर्च करके फॉलो करके अपने डाउट्स वगैरह पर्सनली मैसेज करके मुझे बता सकते हो। इसके अलावा मेरा एक Telegram ग्रुप है जिसे आप ज्वाइन कर सकते हो। Telegram ऐप पे ऐसे कैपिटल की कैपिटल वी कैपिटल एस, फिर उसके बाद स्मॉल लेटर में S T D E N T S, इस तरह से आप लिखोगे, सर्च करोगे तो मेरा ग्रुप मिलेगा, वहां आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो। तो अभी के लिए इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.